नमस्कार दोस्तों मैं ललन कुमार स्वागत करता हूँ आप सभी का मेरे यूटूब चैनल SBI Life Insurance Advisor में आप में से एक व्यूवर है जिनका नाम उदय भान सिंग राठोर है इन्होंने SBI Life Retire Smart Pension Plan को ले रखा है और इनका Policy Term 5 साल का है उदय भान सिंग राठोर जी जानना चाहते हैं कि जब इनका 5 साल पूरा हो जाएगा SBI Life Retire Smart Pension Plan का Policy Term पूरा हो जाएगा और जो भी इनका Payment बनता है जो भी Maturity Benefit होगा क्या वह इन्हें एक साथ मिलेगा या फिर वही पैसा इंस्टॉल्मेंट के रूप में एज पैंसन इन्हें मिलता रहेगा तो वैसर व्यूवर जो उदय भान सिंग राठोर जी द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब जानना चाहते हैं इस वीडियो को ध्यान पुरुवग देखेंगे और सुनेंगे इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को SBI Life Insurance के ओफिसल वीबसाइट के माध्यम से उदय भान सिंग राठोर जी द्वारा पूछे गए सवाल के बारे में जानकारी दी जाएगी तो किरपर करके वीडियो को ध्यान पुरुवग देखें और सुने ताकि आपको सही सही जानकारी मिल सकें सबसे पहले आप लोगों को अपने सिस्टम में SBI Life Insurance का ओफिसल वीबसाइट ओपन कर लेना है वीबसाइट ओपन करने के बाद थोड़ा नीचे की तरफ आना है यहां पर हमें केयर फिरी रिटार्मेंट का ओप्सन मिलता है वैसे वीवर जो SBI Life Insurance की ओफिसल वीबसाइट को अपने मूबाइल में ओपन करेंगे वे मूबाइल की सेटिंग को डेक्स्टॉप मोड में ओन कर लेंगे उसके बाद केयर फिरी रिटार्मेंट में लो मोर वाले आप्सन पर हमें किलिक करना है हमारे सामने एक नया पेज उपन हो जाता है इस पेज में हमें SBI Life Insurance की जितने भी रिटार्मेंट प्लान है हमें इस आप्सन पर किलिक करना है अब हमारे सामने SBI Life रिटार्मेंट का ओफिस्यल पेज ओपन हो जाएगा इस पेज में हमें नीचे की तरफ आना है सबसे पहले हमें कैल्कुलेटर मिलता है उसके बाद थोड़ा और नीचे आने पार हमें प्लान बेनेफिट्स का ओप्सन मिलता है इस ओप्सन पर हमें क्लिक करना है यहां पर हमें SBI Life रिटार्मेंट पॉलिसी से होने वाले बेनेफिट्स के बारे में पूरी यहनकरी डिटेल में मिल जाती है देख सकते हैं यहां पर हमें मेचुरिटी बेनेफिट के बादे में बताया गया है यहां हमें बताया गया है कि यदि SBI Life रिटार्मेंट पैंसन प्लान में आपका पॉलिसी टर्म पूरा हो जाता है और जो भी आपका मेचुरिटी बेनेफिट बनता है जो भी आपका amount बनता है उस amount से आपको annuity purchase करना होता है annuity purchase करने के बाद जो भी annuity rate of interest होता है उसका भुगतान आप लोगों को yearly, half yearly, quarterly और monthly जिस mood में आप लेना चाहें उस mood में मिलता रहता है अब यदि आपको पैसों की जरूरत है तो जो भी आपका amount बना उसमें से आप 60% तक amount ले सकते हैं बाकी का जो भी 40% amount बचता है उससे आपको annuity purchase करना होता है अब हम लोग बात करते हैं उन पैसों की जिन पैसों से हमने annuity को purchase किया annuity purchase किया तो उसका rate of interest हमें as a pension मिला लेकिन यदि हम नहीं रहते हैं तो हमारे ना रहने के बाद हमारा उन पैसों का जिससे हमने annuity purchase किया क्या होगा तो यह बात पूरी तरीके से इस बात पर depend करता है कि pension plan को लेते समय अस्मिय लेक्ष रेटार इश्मार pension plan को जब आप ले रहे थी उस समय आपने annuity option में से किस option का चुनाव किया annuity options ही यह पताय करता है कि आपको pension की रूप में कितना पैसा मिलना चाहिए pension आपको कैसे मिलना है और उन पैसो का जिन पैसो से आपने annuity को purchase किया उसका क्या होगा तो वैसे viewer जो SBI Life Retire इश्मार pension plan को ले चुके है या फिल लेने की योजना बना रहे है अनुइटी options के बादे में जानकारी जरूर प्राप्त करें अनुइटी options की जानकारी से समदित वीडियो अल्रेडी बना हुआ है उस वीडियो का लिंक आप लोगों को description box में मिल जाएगा उमीद करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा और उदय भान सिंग राठोर जी को अपने सवाल का जवाब मिल चुका होगा यदि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि कि SBA Life Insurance Advisor चैनल के मादम से जो भी वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को असानी से मिल सके इस वीडियो के मादम से बस इतना ही फिर मिलेंगे नेक्ट टाइम एक नए टॉपिक के साथ जाए ही जाभारत